आंध्रप्रदेश में लोकसभा और विधानसभा चनाओं के लिए जबरदस्थ मुकाबला देखने को मिल रहा है वोटिंगे बाद इस बाद चन्द बाबु नाइडू की सत्ताधारी पार्टी टीडीपी और जगन मोहन रेड़ी की YSR कॉंग्रेस के बीच कांटे की टककर बताई जा रही है कहा जा रहा है कि जगन की महीनों से जारी पद्यात्रा ने सत्ता की चूले हिला दी है लगबख सभी सियासी रुजान YSR कॉंग्रेस के पक्ष में ही आये हैं आंध्र में कहावत है कि जो नेता पूरे राज में पद्यात्रा करता है जनता सत्ता की चा भी उसी के हाथ में सौप देती है 2003 में राजशेकर रड़ी तो 2012 में चंद्रबाबु नाइडू ने 2000 किलो मीटर पद्यात्रा कर सरकार बनाई थी इसलिए आंध्रप्रदेश की मुख्यमंत्री और TDP प्रमुग चंद्रबाबु नाइडू के खेमे में खलबली है नाइडू प्रभावशाली कम्मा जाती से आते हैं लेकिन कम्मा राज़े के अबादी में महस 3 प्रतिशत ही हैं जबकि जगन मोहन रेड़ी की जाती के लोग राज़ में लगभक 9 पीजदी हैं इनी दोनों जातीयों का राज़ में जमीन से लेकर व्यापार, मदिरों के प्रबंधन और मीडिया संस्थान तक में वर्चस्व है हाला कि राज़ में 16 प्रतिशत दलित, 23 प्रतिशत पिछवे, 9 प्रतिशत मुस्लिम और 27 प्रतिशत कापू वोटर हैं और यही दरसल राज़नीती की दिशात तै करते हैं। यही वज़ा है कि यहां कापू फाइनाइंस कॉर्परेशन हैं, ब्रामःण फाइनाइंस कॉर्परेशन हैं, अल्प संख्यकूंग वह पिछला वर्गों के लिए भी अलग वित निगम हैं। राज़ की राज़नीती में शुरू से रेड़ी नेताओं का वर्चस्व था। लेकिन 1982 में एंटी रामाराओ के राज़नीती में प्रवेश के बाद कम्मा नेताओं ने सत्ता पर कबजा जमा लिया। लेकिन एंटी रामाराओ के दमाद चंदरबाबु नाइडू इस समय पूरी तरह अकेले हैं उनके खिलाफ वायसार कॉंग्रेस के साथ सुपर स्टार पवन कल्यान की जन सिना पार्टी भी है पवन कल्यान के पार्टी अधिकतर उत्तरी आंध्र में मजबूत है जबकि जगन मोहन की पार्टी दक्षिन आंध्र में वहीं पडोसी राजित संगाना के मुख्यमंत्री के सियार ने हाल ही में कहा था कि चुनाओं के बाद उनकी और जगन मोहन की भूमिका राश्ट्री राजनीती में बहुत महतुर्पून होने वाली है राजनीतिक विशलेशक मानते हैं कि वे दोनों भाजपा का दामन थाम सकते हैं 2010 में पिता रही है कि अगर जरूरत हुई तो YSRCP प्रमुक अपने माता-पिता के संगठन के साथ अपने संबंधों को एक बार फिर पुनर जीवित करते हुए चुनाओं में कॉंग्रेस के साथ कटबंधन में जुड़ सकते हैं इसलिए जगर ने बीजेपी और कॉंग्रेस की रूप पे रोसेया को चुना इसी के बाद कॉंग्रेस और जगर्ण में विवाद हो गया बाद में जगर्ण ने कॉंग्रेस से अलग होकर 2011 में अपनी पार्टी YSR कॉंग्रेस पना ली थी हमारे वीडियोज को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले